हेलो मेरे बावर्ची हो, कैसे हैं आप लोग? सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते। तो आज आप सबके लिए मैं लेकर आई हूँ सबसे आसान वाली रेसिपी, यानी कि ढाबा स्टाइल गुजराती गोभी की रेसिपी। तो इसके लिए करना ये है कि इस तरीके से गोभी के डंठल हटा देने हैं और ऊपर का पोर्शन ऐसे काट लेना है अच्छे तरीके से। अब ये ऊपर के पोर्शन को दो हाफ में हम लोग कर लेंगे और उसके बाद ये सारे के सारे जो गोभी के फूल हैं इन्हें काटते जाना है। ईज़िली ये कट हो जाएंगे और साथ साथ में चेक भी करते जाना है कि किसी में कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सारे जो डंठल है मैंने अलग कर दिए और फूल अलग कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ मैं ले रही हूँ तीन टमाटर। टमाटर को भी अच्छी तरीके से चॉप करके रख लेंगे और साथ ही साथ ये देखिए इस तरीके के इतने ना ज़्यादा बड़े और ना ज़्यादा छोटे टुकड़े गोभी के करेंगे। सब कुछ वॉश कर लेंगे अच्छे से। उसके बाद एक कढ़ाई के अंदर दो बड़े चम्मच ऑयल लेंगे। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच के करीब इसमें क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद अच्छे से जीरे को तड़कने देंगे। जीरा जब हल्का सा तड़कने लग जाए तो उसमें हमारे कटे हुए टमाटर डाल देंगे। बहुत ही सिंपल और बेसिक रेसिपी है, ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। उसके बाद इसमें जाएगा एक चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर, साथ ही साथ इसमें जाएगा आधा चम्मच के करीब हल्दी और एक चम्मच के करीब नमक। अब इसके अंदर जो है मैं स्पेशल मसाला ऐड कर रही हूँ, उसी से पूरा स्वाद बनेगा। आप लोग सोच भी नहीं सकते वो मसाला ऐड करूँगी मैं इसमें। तो यहाँ पे मैं ऐड करने वाली हूँ सांभर मसाला। तो मैं यूज़ कर रही हूँ शाम का सांभर मसाला। आप कोई भी सांभर मसाला यूज़ कर सकते हैं, इनका बहुत ही अच्छी क्वालिटी का आता है, इसलिए मैं ये यूज़ कर रही हूँ। तो आधा चम्मच के करीब सांभर मसाला डाल दिया है। उसके बाद हमारे कटी हुई गोभी ऐड कर देंगे। अच्छे से सब कुछ अब हम मिक्स कर देंगे। बिल्कुल भी पानी या कुछ ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, वरना सिलसिली सी गोभी हो जाएगी, बिखरी बिखरी नहीं बनेगी जो ढाबे पे बनती है। तो अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और टमाटर का जो पानी निकलेगा उसी में इसे पकने देंगे। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे कवर कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे 10 मिनट तक पकाना है, जब तक टमाटर अपने पानी में ही गोभी को अच्छे से पका लेगा। 10 मिनट के बाद गोभी आप देख सकते हैं बन के रेडी है। हरा धनिया डालिए ऊपर से, हरी मिर्च के साथ सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगेगा। पराठा, रोटी, लच्छा पराठा किसी के साथ भी इंजॉय कीजिए। घर में सभी को ये रेसिपी पसंद आएगी। इनफैक्ट बनाने वाले को भी अब सर्दियों में जो है ज़्यादा देर किचन में नहीं रहना पड़ेगा, ईजिली बन जाएगी। तो खाओ पियो मज़े करो और रेसिपीज़ के लिए फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करो।